कि नमस्कार आप देख रहे हैं दिविया न्यूज और मैं हूँ गजेंदर सिंग चोहान आज हम बात करेंगे सरदार शहर पुलिस के मानुवता फूर्ण चेहरे की आज हम बात करेंगे सरदार शहर पुलिस की द्रहसल पुलिस का नाम आते ही जहन में एक ठोपनाग तस्वीर के सामने आती है तस्वीर इस प्रकार के सामने आती कि पुलिस थाने में जाने के बाद हमाई साथ अथा विवार नहीं होगा हमाई समझ्चाओं को नहीं सुना जाएगा हमसे हो सकता है रिस्वत मांगी जाए लेकिन ऐसा कुछ नहीं है सरदार शहर पुलिस का एक अलग ही 66 रुपे की साइतारा सीधी है तरसल 12 सितंबर को कमल जीतनाई का अक्समात निजन हो गया था जिसके बाद से ही सरदाज सेर पुलिस कर्मी है वो उनके लिए कुछ करना चाते थे क्योंकि कमल जीतनाई है वो सच्चे पुलिस मित्तर ते राजस्तान को समय समय पर इस परकार के अभ्यान चलाए जाते हैं जिससे आमजन से पुलिस का सीधा जुडाव हो इसी अभ्यान के तहत पुलिस मित्तर भी मनाई जाते हैं लेकि कमल जीतनाई है वो किसी अभ्यान के मौताज नहीं थे वो सच्चे पुलिस मित्तर थे पुलिस कर्मियों को जब भी उनके आशक् पुत्रियों को साहतरा सी भेट की इस दोरान थाना दिकारी सतपाल विश्णोई ने बताया कि कमल जीत नाई है वो सद्याओई पुलिस का सियोग करने वाले व्यक्ति थे उसको कभी भी उनकी ज़रूरत होती तो कमल जीत नाई है वो दोड़ कर आते कहिना कार से पुलिस की छ संख्या में पुलिस कर्मी कमल जीत नाई की घर पहुंचे और कमल जीत नाई की बेटी निशा नाई को एक लाख पांच पजार च्छसो रुपई सोंपकर सची शंदाज ले दी आपको बता दे कि अपरादों में कमी लाने के लिए पुलिस नहीं नहीं योजनाओं के तहत आमजन के साथ अच्छे संबंद स्कापित करती हैं पुलिस की पुलिस मितर योजना के तहत भी मितर बनाए जाते हैं लेकिन साधार शीहर ठाने के एक ऐसी मितर जो किसी योजना के तहत नहीं बनाई गए बलकि पुलिस के सच्चे मितर थे सद्धार शेहर के वाड 28 मिवारते 35 वर्षे कमल जीद नाई जो पिछले 20 वर्षों से पुलीस थाने में कारे रद पुलीस कर्मियों की सच्चे मितर की तरह हर कारिये में तयार लेते थे कमल जीत वैसे तो इलेक्टोनिक का कारिये करते थे जिसके चलते पुलीस कर्मियों के उनसे जानकारी हुई और उसके बाद जम भी किसी पुलीस कर्मी को इलेक्टोनिक कारिये के चलते किसी की जुरत होती तो वहें तुरंट कमल जीत को याद करते और वहें तुरंट जाकर उ उनके समश्या को दूर करते और पुलीस कर्मियों को भी किसी अन्हें निज्जी कारिये के लिए भी कभी मना नहीं करते मारा सितमर को कमलजीत अपने घर के बातरूम से निकल रहे थे इसी तोरान उनका पेर फिसल गया और लोहे की गेट से सर टकरा गया जिससे उनके सर में गंबीर चोट आई जिनको तुरंत राजिकी इस्पताल पहुंचाया गया जहां डोक्टरों ने तुरंत मुरत गोशित कर दिया कमलजीत नाई के निधन की सुचना जैसी की पुलीस थाने में लगी तो घर कोई इस गतना से इस्थब्द रह गया और कमलजीत नाई के निधन पर शोग प्रकट किया गुरुवार को थाना दिकारी सत्वाल विश्णोई सहित बड़ी संख्या में पुलीस कर्मी कमलजीत नाई के घर को उचे और उनके परिवार जनों को ठान्टस बनाया आपको बता दे कि पुलीस में तर कमलजीत नाई तीन खरियों में सबसे बड़े थे कमलजीत के एक बेटे कमलजीत के एक छोटे बाई की पहले भी म्रत्यू हो चुकी है कमल जीत की दो पुत्मिया हैं जिनका रो रोकर बुरा हाल है पुलीस कर्मियों को भी पुलीस में तक कमल जीत नाई की अचानक छोड़कर चुले जाने से काफी आगात लगा है कमल जीत नाई की अकस्मात निदन पर हर कोई दुख प्रकट कर रहा है